सो गाइस, कैसी चल रही है आप लोगों की CTET exam की तैयारी? अब देखो, CTET exam आपका दिसंबर में आने वाला है, मुश्किल से आपके पास एक डेढ़ महीना बचा है। अब इस एक डेढ़ महीने की लास्ट वन मंथ स्ट्रैटेजी क्या हो सकती है, जहां पर आपको क्या चीजें ध्यान में रखनी है। इस पेपर को हंड्रेड परसेंट चांस होगा आपका, आप इस एग्जाम को क्लियर कर लोगे, कोई इफेक्ट बट नहीं होगा। जिस जो चीजें मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले, are you following any kind of book? आप क्या कोई बुक फॉलो कर रहे हो? आपके पास कोई ऐसा ऐसा सॉलिड मटेरियल है जिस पे आप रिलाई कर रहे हो कि हाँ, यहाँ से मेरे कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुके हैं, यहाँ से आ, हमारी सारी की सारी चीज़ें क्लियर है और हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हैं। सबसे पहले चीज़ वो अपने आप से पूछो। सेकंड, आप पूछो क्या दिन में आप कितने क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हो, कितने Previous Year पेपर देख पा रहे हो, कितने क्वेश्चंस कर रहे हो, because paper तो एमसीक्यू होने वाला है। कितनी थ्योरी पढ़ लो, जब तक क्वेश्चंस नहीं सॉल्व करोगे कुछ नहीं होगा। आपको चार ऑप्शंस दिए जाएंगे, आप बोलोगे थ्योरी में तो सारे चार ऑप्शंस पढ़ेंगे पढ़े थे, बट इसका आंसर इसमें है कौन सा, and you will get confuse. तो एक थ्योरी का बेस बनाने के बाद क्वेश्चंस बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि कभी कभी हम थ्योरी का बेस एक बार पढ़ते हैं और क्वेश्चंस करते करते हमें वो इतना अच्छे से क्लियर हो जाता है कि हमें थ्योरी का चार बार पढ़ने की जरूरत पड़ती नहीं है। ठीक है, जब आप ये Previous Year पेपर कर लेते हो, उसके बाद आता है पार्ट टाइम मैनेजमेंट का। सी, जब आप, आप आपका सारे कॉन्सेप्ट सब चीज़ें क्लियर हैं, आप क्वेश्चंस कर पा रहे हो, तब आता है कि टाइम मैनेज कर पा रहे हो या नहीं। एक क्वेश्चन जिसको आपको करने के लिए मात्र चालीस सेकंड लगने चाहिए, उसको करने के लिए आपको डेढ़ मिनट नहीं लगना। ठीक है, डेढ़ मिनट अगर लगता है तो आपको पेपर छूटेगा। तो ये भी एक बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी होती है कि आप अपना पेपर मॉक टेस्ट दीजिए, अपना अपना Previous Year पेपर्स जो आपके पास हैं उनको लगा के बैठिए, आपका जितना घंटे का पेपर है अपना टाइम लिमिट सेट करिए और उसको उसमें कंप्लीट करिए। ये सारी स्ट्रैटेजी आपको आपके पेपर को क्लियर करने के और बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर करने के बहुत बहुत करीब लेके जाएगा। अब आप बोलोगे इन सब के लिए आप हमें क्या सजेस्ट कर सकते हो, क्या रेफरेंस आप दे सकते हो। सी, सबसे पहले अगर आपके पास कोई थ्योरी बुक नहीं है अभी तक, अभी कोई थ्योरी बुक आपके पास है नहीं, कोई है नहीं ऐसा जहां से आप रेफरेंस ले सको। काफी बच्चे ऐसे होंगे जिनके पास रेफरेंस नहीं होगा। जिसने BEd करी है, DElEd करी है, उनको जहां पे वो सब चीजें पढ़ाई गई हैं वो आपको पेडागॉजी साइकोलॉजी में हेल्प कर सकती है in to a certain way, because not every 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 college has some nice teachers, तो हो सकता है काफी लोगों को समझ में ना भी आए। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको थ्योरी बुक का एक लिंक सजेस्ट कर दूंगी जो मेरे हिसाब से काफी हेल्प करेगा आपको। सेकेंड नंबर पे Previous Year क्वेश्चंस कहाँ से करें। Previous Year क्वेश्चंस के लिए वैसे तो there are n number of channels, in fact मेरे चैनल्स पे भी काफी सारे आपको Playlist मिल जाएगी जहाँ पे Previous Year डिस्कस किया, बट वो बहुत सारे Previous Year नहीं है। एग्जिस्ट तो सत्रह से बीस पेपर्स करते हैं, ठीक है, जिसकी एक बुक है जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक प्रोवाइड कर रखा है, वहां पे मिल जाएगी। And that book is so damn good, उसमें एक्सप्लेनेशन बहुत क्रिस्टल क्लियर है। आप टिक करना जो आंसर्स आपने सही करे हैं और क्रॉस करना जो आंसर्स आपने गलत किए हैं, और उन पे एक रेड सर्कल लगाना जहां पे आप बार बार मिस्टेक्स कर रहे हो, so that when you revise, last moment revision होती है ना एग्जाम्स की, तो वहां पर बहुत हेल्प करती है चीजें, क्योंकि एग्जाम में ना रिपीट नहीं होनी चाहिए मिस्टेक्स। आपने पहली बार मॉक टेस्ट दिया, आपने पहली बार अपना Previous Year पेपर सॉल्व किया, वहां पे जो गलती हुई वो अगर एग्जाम में रिपीट हो रही है तो कोई मतलब नहीं हुआ आपका कुछ भी करने का। मिस्टेक्स एनालाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट है, and that's how you these Previous Year books आपको हेल्प करती है, Previous Year की बुक। तो ये आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बहुत अच्छे पब्लिशर्स की बुक है एंड डेफिनेटली बहुत हेल्प करेगी आपको फ्यूचर में अपने गवर्नमेंट टीचिंग एग्जाम्स में भी।
And now most important thing that this is the winter time. मुझे भी तबीयत खराब हो रखी है मेरी, जब मैं बहुत ज़्यादा बोलती हूँ तो I start coughing. Make sure आप अपने इम्यूनिटी पे ध्यान दो, take vitamin C and proper water low, warm water but cold water. अपनी हेल्थ का बहुत ध्यान रखो। अगर आप हेल्थ में एक्टिव रहोगे और आप हाई एनर्जी में रहोगे तो आप और अच्छे से प्रिपेयर कर पाओगे। अदरवाइज अगर आप बीमार पड़ जाओगे तो आपकी परफॉर्मेंस में बहुत असर पड़ेगा। As I always say, this CTET exam is just a stepping stone. आपको गवर्नमेंट एग्जाम क्लियर करने हैं तो आपका जो एम है वो बहुत बड़ा होना चाहिए। So these exams will seem very small to you अगर आपने वो एम बहुत बड़ा रख रखा है, ठीक है। अब ये गोल्स इतने छोटे तभी लगते हैं जब आपकी प्रिपरेशन बहुत स्ट्रांग होती है, राइट। अगर अभी आपको कोई बोले कि ए बी सी डी लिख के दिखाओ तो आप आराम से लिख दोगे। वहीं अगर आप किसी प्रेप के बच्चे को, नर्सरी के बच्चे को बोलोगे, वो बेचारा परेशान हो जाएगा, बिकॉज प्रिपरेशन नहीं है ना उनकी, उन्होंने वो चीज़ें इतनी बार प्रैक्टिस करी नहीं है। सो, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक प्रोवाइड कर रखा है। ओके, और मॉक टेस्ट के लिए अगर आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट देना चाहते हो तो इसकी ज़रूरत नहीं है ऑनलाइन मॉक टेस्ट की, बिकॉज आपका पेपर जो है वो ऑफलाइन मोड पे हो रहा है। तो ये Previous Year पेपर्स जो मैं आपको बुक सजेस्ट कर रही हूँ that will be enough for you. आप इसको प्रैक्टिस करेंगे क्योंकि उसका आपको आपको उसका आइडिया होना चाहिए ना, उस चीज़ का, उसको प्रैक्टिस करने का पेन पेपर पे आपका, ठीक है। सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे लिंक है, आप वहाँ से उन सब चीज़ों को ले सकते हैं। एंड या एंड या लास्ट में मैं यही बोलूँगी कि no exam is too hard. आपका फोकस उस एग्जाम की तरफ होना चाहिए, डेडिकेशन होनी चाहिए। नहीं फर्क पड़ता कि आप दिन में दस घंटे पढ़ रहे हो, आप दो घंटे पढ़िए, डेडिकेटेडली पढ़िए और रोज़ पढ़िए, ठीक है। फिर आपको एग्जाम बहुत ईजी लगेगा। बट वही लोग हैं ना जो पूरे साल मस्ती करते हैं और फिर पेपर के दो दिन पहले सोचते हैं कि वो दस दस घंटे पढ़ के कर लेंगे। दिक्कत है यार, पेपर से दो दिन पहले चीज़ें नहीं होती है। आपको कंसिस्टेंटली एटलीस्ट शुरू से आपको थोड़ा थोड़ा पढ़ना पड़ेगा। So yeah that was it, that was all about this particular video. I hope आपको ये वीडियो बहुत क्रिस्प और क्लियर लगी, लगी होगी। सिक्स मिनट्स में हम इस वीडियो को खत्म कर रहे हैं। सो या मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। Till then good bye.